रादे रादे सभी मित्रों को भी है जम लेकर क्या गए है एक प्लाट चालिस वीगे का प्लाट है और अपना जो खणंजा देख रहे हैं यह काफी चौड़ाला चक्रोड है इसमें परचन टाइम में खणंजा लगा हुआ है नीट वाला अपने वर इसे से या बरसात का पानी भरा हुआ है यही प्लाट है चालिस वीगे का और अब ही इसके बारे में हम पूरा बताते ही पहुंच करके पूरा बताएंगे इसके बारे में और पूरा चल करके प्लाट दिखाएंगे चाचा जी काउन गाउं आए संकरपूर गिसनी बिले जावते जमीन का और तैसिल कौन पड़े कि भी या तैसिल पिस्वा जिला सिताप और चालिस पीगे का प्लाट है कौने ब्रादर क्या है पंड़ जी की पंड़ जी की जमीन है आप आयो तो लहुंड़े की है का प्लाई और ये कहां से पड़ेगी इधर अच्छे ये वाली मेड़ पर से हैं हाँ इस तरब यहां से परेगी पूरा चल करके हम दिखा देते हैं प्लाट तो नमबर एक कहें देखा जाए बराबर जमीन है औरत भी लगा है धान भी लगा है और मेड़ पे पापडल का पेंड़ लगे हैं काफी चौड़ा चक्रोड है यहां से मेड़ है इस फ्लाट के इस तरब यह वाली मेड़ है और यह बीच में नहर आ भी आ अच्छा हाँ यह नहर है यह नहर है पास में यह फ्लाट है और इसका अपने यह जो खरंजा इसका प्रिंट संतिंग में है कुछ नहीं तो पांच सो पिट का मिलेगा ना भी आ अच्छा काली रोट परिजन टाइम में इसमें खरंजा लगा हुआ है और देख लिजी कितना नंबर यह का प्लाट है यह वहां से जहां यह लोग खड़े हैं जों करके दिखा देते हैं अब चलकर वहां तक कि हम दिखा देंगे यह वहां से ले करके और फिर यहां तक इतना फ्रेंट मिलेगा रोट का और इसके अंदर भी चलकर के दिखाएंगे तो जमीन के अंदर चलते हैं प्लाट दिखाते हैं रोट के दिखाए दिखाए दिए हैं रोट के तरफ से अंदर भी चलकर के दिखा रहे हैं इसके लंबान चोड़ान बरावर है जमीन का गहरान थोड़ी से ज्यादा परेगी मान के चले रोड का अगर 500 फिट मिलेगा तो गहरान आपको वही 700 फिट का मिलेगा बहुत दोर चलके आएं भीया जी वीडियो बनाने अपने महादेवा से जिल सेता पुर जिला में इसमें हैं प्रिजंटाई में यह जमीन है नंबर एक की जमीन है प्रिया और एक ही फरी काईन है इसमें और 40 बीड भा में एक ही फरी काईन है जो एक कही लोग रजिशर्टी करेंगे यह नहीं कि दो थीन किसान है यह कही किसान है 40 बीड मी प्लाड भी नंबर एक की देख लिए बरावर जमीन है इदर उ्रड लगा हुआ है ये उरत लगा है तो और ये धान लगा हुआ है इस तरफ की मेंड ये वाली जो पेंड लगे हैं पापलोल का पेंड लगे हैं कुछ बिलोड का लगे हैं इसको बटाईया लोग बोते हैं कि खुद अपने बूत खेती करवा हुआ तो यानि अपने बूत खेती नहीं कर रहे हैं अच्छे लखनों में रहते हैं तो रजिस्टी करवाई जमीन होगी इस तरब के मेड़ ये वाली है जो पेंड लगे हैं मेड़ पर तक चलके दिखा रहेते हैं इस समय हम बीज खेत में चल रहे हैं खेत के बगल में ये नहर है नहर से भी सचाई कर सकते हो और बागी तो खेत में बोरिंग मिलेगी पीछे जो गन्ना लगा हुआ है जों कर देते हैं ये जो गन्ना लगा हुआ है ये वाली पीछे की मेड़ है गन्ना के बराबर से बढ़ेगी हां चचाई गन्ना के बराबर से वाली जमीन पढ़ेगी और उस तरब आगे वो क्लट्र लगे हैं जो सफेदा गयते हैं वो सफेदा लगावा मेड़ पर अच्छा यानि मेड़ पर लगे हैं अच्छा मेड़ वही है फिर उधर भी चलके दिखा देते हैं अच्छा फसल क्या क्या हो सकती है यहां पर अच्छा यानि सारी फसल होती है मंफली भी हो सकती है क्योंकि मंफली के खेती तो अभी आगे कर रहे थी इस पर आगे यानि फसल यहां पर सारी होगी भी या जींकि अब यहीं पर खड़े होकर कि हम दिखा देते हैं भी या और तो काफी चल चुके हैं चालिस भी घी का फ्लाट है अगर चारू तरब में चलेंगे तो बहुत टाइम लगेगी कि इस समय सौच लिए कि मैं फ़ीश खेत में खड़ा हूँ यह जो गन्ना लगा हुआ यह चाल्व कि यानि अपने प्लाट में पूरे में धान लगा हुआ है और ओरत लगा है दो पसिल लगे हुई है यहां से हम चार उतरब दिखा देते हैं सामने वहाँ परियां जहां से हम उतर करके आये थे वह रोड है सामने यहां पर लोग खड़े हैं जोम करके दिखा देते हैं यह लोग खड़े हैं वहाँ पर रोड है यानि खड़ंजा लगा हुआ है अभी काली रोड नहीं बनी है पर बन जाएगी दो तिन मेहने में पास हो गए यह लोग बता रहे है और यह पूरा प्लाट है एकदम पराबर जमीन ही देख लिए दान ने देख लिए परज़न टाइम में बरिया नंबर एक का लगा हुआ हूए यह निकलते हैं रोड के तरफ और बार था है जली जैजी ठग गए हैं क्या यानि कितने मेंस से हम लोग वीडियो बना रहे हैं बिजाजी महारेवा से चल करके आएं सीथा पुर जिला में सीथा पुर जिला है ना बिजा परस की ताथिल क्या बताए थे बिस्वा ताथिल विश्वा जिला सीतापुर में हैं विजा जी इसमें हम लोग पर्चमते में फ्लाट की बीडियो बनाने आये थे बढ़िया नमबर एक का फ्लाट मिला था जिस विजा जी के समझ में आ रहा है खेती वाली जमीन लेना चाहरे हो नमबर एक की और रेट भी इसका सस्ता है रेट भीमान के लिए बहुत सस्ता है इसका और अभी पहुंच करके बताते हैं रेट भी दो डाहे भीगा में उरद लगा हुआ है यह देलिक्षी उरद है यह सामने उरद लगा हुआ है बाकी उली धान ही लगा हुआ है हुआ है चलो पीछे गुम करके निकल लेते हैं बर साथ होई है तो इसलिए तो पानी तो मिलेगा खेत में पर खेतिकार वाली जमीन नमबर एक की है अब हम रोड पी आ गए है फिर चलते हैं आगे दिखा देते हैं भी याजी रेट की भी बात करते हैं यह काफे चोड़ा चक्रोड काली रोड से बानके चलें क्यों ही 12500 परेगा जो अगे काली रोड है के और है मार्किट कउन नजदीक परेगी मार्किट कmışते चक्ल है यह कितनीओ ध exception है यहां एक क्लिमिंटर एक कि प्राइब है एक अच्छ में झाना ऑ ही आज कि आ एए इस प्लाट से मार्केट के एक किलोमीटर के दूरी पर ने हैं भी या जी और अआव आज़या आदे पास में है आवादी से मन्जीटें दो खेक्वरुरु से 89 generally और प्लाट तो नमबर एक का है देखिए बढ़िया खेती भी हो रही है यह हम लोग इतनी लोग आये हैं विजाजी प्लाट देखने इस तरफ की मेड़ यह वाली है अरे नई इसमें होंगे तो मेड़ पर होंगे यहां पर काली रोड आगे डेट सो मिटर आगे काली रोड है और यह भी काली रोड पास है मंजाएगी जी वाली जमीन है यानि मानट के लिए 3,50,000 रुपे पर भी घा में यह वाली जमीन मिले गी । कि पंडी जी का प्लाट है यह कही फरीकाईन है यह जिस भी या जी के समझ में आ रहे है यह प्लाट लेना चाए है तो ले सकते हैं यह कही प्लाट है चालिस वीगे का और तिन लाग पचास जार रुपे बीगा में पड़ेगी तफिर अगले वीडियो में मिलते हैं सभी मित्रों को रा दे रहे